Hello friends, आई हम इस question को solve करते हैं A student was asked to multiply a number by 3 by 2 But he divided the number by 3 by 2 The result was 10 less than the correct answer The number was क्या कह रहा है कि एक student को किसी number, for example x को multiply करने को बोला गया 3 by 2 से लेकिन उसने क्या किया multiply करने की जगे उसने divide कर दिया 3 by 2 से और जो answer आया वो 10 less आया correct answer से तो इसको question को proceed करने के लिए हम question को किस form में लिख लेते हैं इसी form में लिख लेते हैं जैसी condition question में दी हुई है तो question में क्या condition दी है कि x को 3 by 2 से multiply करने को बोला गया लेकिन student ने क्या किया कि x को divide कर दिया 3 by 2 से और condition क्या दी हुई है कि इन दोनों के बीच का जो difference है इन दोनों के बीच का जो difference है वो कितने के बराबर है 10 के बराबर है क्योंकि यहां answer question में mentioned है कि the result was 10 less than the correct answer it means अगर वो multiply करता तो 10 जादा आता है लेकिन चुकि उसने divide कर दिया 3 by 2 से तो 10 कमार आ रहा है तो जो difference है वो क्या है 10 का difference है ठीक है तो हम इस equation को solve करेंगे और x की value find out करेंगे वो ही हमारा क्या होगा number होगा तो हम इस bracket को open करते है 3 x by 2 यहाँ पे division की sign है तो यह fraction क्या हो जाएगा inverse हो जाएगा और यहाँ आ जाएगा 2 x by 3 equal to कितना हो जाएगा 10 2 और 3 का LCM क्या हो जाएगा 6 2 से 6 कितनी टाइम जाता है 3 ताइम तो यहाँ 9 x आ जाएगा यहाँ पे 3 6 से कितनी बाच जाता है 2 बार तो यहाँ पे 4 x आ जाएगा और equal to 10 और आगे further हम जब इसको करेंगे तो 9 x minus 4 x बराबर हो जाएगा 5 x के और यह 6 जो है 10 से multiply हो जाएगा तो 60 आ जाएगा It means यह x की value जो आ जाएगी वो 12 आ जाएगी तो हमारे जो correct answer होगा यह जो number हमें desired है वो क्या है 12 जाएगे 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 जाएगे